Hello guys, welcome back to my channel trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा ICICI Bank. इसमें देखेंगे तो स्मॉलर टाइम फ्रेम में इसने एक पैटर्न बनाया है, आप फिफ्टीन मिनट में भी कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पे देख लेते हैं ये वाला। तो ये देखिए इसने क्या किया है, यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया मॉर्निंग में। तो मॉर्निंग का ब्रेकआउट ज़्यादातर सस्टेन नहीं करते हैं, तो इसमें एक फॉल आया नीचे की तरफ और ये इस रेंज के आसपास आकर अटक गया जहाँ पे इसने कल कंसोलिडेशन किया था, जो लास्ट ट्रेडिंग डे था उसमें लास्ट आवर में यहाँ पे कंसोलिडेशन किया था, तो उसी पॉइंट में आके ये अटक गया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसमें अगर ये इस पॉइंट के नीचे निकलेगा तो हमें इसमें सेलिंग करनी है। तो हम थोड़ा सेफ साइड लेके चलेंगे क्योंकि ये 98 का है, तो हम 97 के नीचे अगर कोई भी 15 मिनट की कैंडल अगर क्लोजिंग मिलेगी तो हम उसमें एक सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं और जो हमारा एसएल रहेगा वो इस क्लोजिंग प्राइस का रहेगा। तो हमारा इसमें जो एसएल बनेगा 2.90 का बन जाएगा या फिर थ्री रुपीज़ का आप कंसीडर कर सकते हो। और जो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा हम इसमें सेवन एटी नाइन रुपीज़ तक का फर्स्ट टारगेट अचीव कर सकते हैं। और नेक्स्ट है हमारा Bharti Airtel. तो Bharti Airtel में देखते हैं, जस्ट अ सेकंड। तो इसमें आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं। यहाँ पे इसने क्या किया है, आवरली कैंडल में आपको क्लियर दिखेगा कि इसमें क्या बन रहा है। ये देखिए, तो इसमें आज क्या हुआ है, आज के मॉर्निंग में जो इसने ब्रेकआउट दिया था ऊपर की तरफ, तो ये सस्टेन नहीं कर पाया है। सिमिलर पैटर्न है ICICI Bank की तरह, और ये कंसोलिडेशन जहाँ से किया था इसने उसी रेंज के आसपास आके इसने क्लोजिंग करी है। तो हम इसमें एक सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं। अगर ये इस पॉइंट को ब्रेक करेगा नीचे की तरफ तो 77 के नीचे हम एक बाइंग की सॉरी सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं और जो हमारा एसएल बनेगा उसमें 79 का बनेगा और जो फर्स्ट टारगेट रहेगा 68 या 69 रुपीज़ तक का आप रख सकते हो, या वन रेशो टू पे भी आप इसको बुक कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा DivisLab. DivisLab में देखेंगे तो इसमें एक ट्रेंड लाइन जा रही है जिसमें मैंने इस पॉइंट को और इस पॉइंट को मिलाया है और आज एक इसने सेलिंग का प्रेशर दिखाया है। आप इसको छोटा एक डबल टॉप कंसीडर कर सकते हो और इसने ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग कर दी है। तो हमें क्या करना है, अगर जैसे ये थ्री सेवन सिक्स जीरो के निक-, नीचे निकलेगा तो हम एक इसमें सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं और जो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा इस पॉइंट का रहेगा थ्री सेवन थ्री फाइव का, और उसमें हम ट्रेंड लाइन के ब्रेक डाउन पे हम ट्रेडिंग करेंगे क्योंकि हमारा इसमें कोई ज़्यादा खास पैटर्न नहीं बन रहा है, क्योंकि ये डबल टॉप हम कंसीडर कर रहे हैं स्मॉलर टाइम फ्रेम में और इसने एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन किया है, तो ये इस पॉइंट तक नीचे की तरफ आ सकता है क्योंकि स्टेप बनाते हुए ऊपर की तरफ निकल रहा है। तो इस पर ब्रेक डाउन होगा तो यहाँ से ये सपोर्ट लेते हुए फिर दोबारा ऊपर की तरफ निकल सकता है।
और नेक्स्ट है हमारा Coalindia. Coalindia में देखेंगे तो इसने डेली टाइम फ्रेम में एक एक जोन के आसपास आ गया जहाँ से इसने रिजेक्शन लिया था। आप यहाँ पे देखेंगे तो इस पॉइंट से इसने रिजेक्शन लिया था और उसी पॉइंट के आसपास आके इसने दोबारा लिया था, फिर आज आके ऊपर क्लोजिंग करी है। तो हम इसमें एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। और स्मॉलर टाइम फ्रेम में देखोगे तो हम इसमें इस पॉइंट के ऊपर एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। आप अगर कंसिडर करोगे तो ये पॉइंट है हमारा 201 का, और जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा इसमें 199 का रहेगा। दो रुपये का हम स्टॉप लॉस रखेंगे और वन रेशो टू का हम टारगेट रखेंगे इसमें। बट हम इस टारगेट को भी अचीव कर सकते हैं 207 को, अगर ये फ्लो में निकलता है तो। अगर हम ट्रेल करते हुए चलेंगे तो ये टारगेट भी हम ईजिली अचीव कर सकते हैं। तो फर्स्ट टारगेट हम ये रखेंगे कि हमें वन रेशो टू मिल जाए इसमें, और नेक्स्ट अगर फ्लो में निकल रहा होगा तो हम 207 तक के लिए भी बैठ सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट है हमारा Hindpetro. Hindpetro में देखेंगे तो ये वन आवर कैंडल में आपको क्लियर दिखेगा कि इसने क्या किया है। आपको चीज़ दिखाऊँ मैं, यहाँ पे देखिए इसने इस पॉइंट के आसपास कंसोलिडेशन किया, फिर एक ब्रेकआउट दिया, फर्स्ट टॉप बनाया, फिर धीरे धीरे उसी पॉइंट के आसपास गया, सेकंड टॉप बनाया। बट ये जो हायर था ये इस हाई से बिलो था, इसलिए यहाँ पे एक फॉल आ गया नीचे की तरफ और ये स्टेप बनाते हुए नीचे आ रहा है। और इसने क्या किया है, स्टेप बनाते हुए नीचे आया है। तो अगर ये इस पॉइंट के नीचे निकलता है 230 के नीचे, तो हम एक इसमें सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं। और जो हमारा मैक्सिमम टारगेट रहेगा 224.6 का रहेगा इस स्विंग के आसपास तक का। बट हम इसमें क्या करेंगे, हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा ये वाला 232 का हम स्टॉप लॉस लगाएंगे इसमें, या 231 का भी लगा सकते हो आप, जो क्लोजिंग प्राइस है। बट सेफ साइड चलोगे तो 232 का स्टॉप लॉस लगा के हम इसमें एक सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं 230 पे। और जो हमारा मैक्सिमम टारगेट रहेगा वो 224 रहेगा, बट हम उसको वन रेशो टू पे भी बुक कर सकते हैं। सेफ साइड अगर रहना चाहते हो आप तो, तो उसमें वन रेशो टू पे आप उसको बुक कर सकते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल trading Lens को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.